दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज हम बात करेंगे फ्रोजन शोल्डर। दोस्तों फ्रोजन शोल्डर में कंधा जो है, ये कंधा ये हड्डियों में मूव करना मुश्किल हो जाता है। इस फ्रोजन शोल्डर पर बात करेंगे। दोस्तों आज का लोग इससे बहुत ज़्यादा दुखी हैं और छः छः महीना, तीन तीन महीना, दो दो साल, एक एक साल लगातार लोग परेशान रहते हैं, ठीक नहीं जल्दी हो पाता है। दोस्तों हम इस विषय पर आज चर्चा करेंगे और मेरे पास जितने भी पेशेंट आए हैं इसमें लगभग दर्जनों पेशेंट को मैं ठीक किया हूँ। दोस्तों बड़ा आसान दवाई है और बहुत कम खर्च में यह हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। चलिए दोस्तों, इससे पहले तो मेरे Dr.Keshav kumar YouTube channel को पहले सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें और अच्छा लगे दोस्तों तो शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, तो बात करते हैं फ्रोजन शोल्डर पर। दोस्तों फ्रोजन शोल्डर के अलग-अलग स्टेप होते हैं। पहले इससे बात हम कर लेंगे यह होता क्यों है। फ्रोजन शोल्डर जो व्यक्ति हमेशा कंप्यूटर वगैरह पर अपना हाथ वगैरह चले चलाता रहता है, लगभग चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा, या जो भी वर्क करे, उनके वर्क में बाह जो है सो मूव नहीं करता रहता है। अगर वो हमेशा इसी तरह लटकाए रहता है, एक्सरसाइज व्यायाम थोड़ा नहीं कर पाता है, तो यह धीरे धीरे फ्रोजन शोल्डर हो जाता है। इसमें क्या होता है कि यह हड्डी होता है, यह मूव करना जब बंद हो जाता है, फ्रोजन शोल्डर में यह घूमना जो है सो बिल्कुल असहनीय हो जाता है और इसमें दर्द होता है और बिल है ना बाह ऊपर उठा पाता है, पकड़ के उठाता है, बहुत सारी परेशानी होती है। दोस्तों इन सब के लिए हम होम्योपैथिक, इलेक्ट्रो होम्योपैथिक दोनों मेडिसिन पर चर्चा करेंगे। दोस्तों अब हम बता, फ्रोजन शोल्डर में कंधे को मूव करना मुश्किल हो जाता है। इसको मेडिकल भाषा में एडहेसिव कैप्सूलाइटिस कहते हैं। हर ज्वाइंट में यह कैप्सूल होता है, यह कैप्सूल स्टिफ या सख्त हो जाता है। यह दर्द अचानक कहिए या धीरे धीरे कहिए, यह दर्द बढ़ने लगता है। वैसे तो शौक या चोट से यह समस्या नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी ऐसा हो सकता है फ्रोजन शोल्डर में दर्द अचानक उठता है, धीरे-धीरे कंधे को हिलाना डुलाना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों इसके तीन चरण हैं। प्रथम चरण है फ्रीज पीरियड। फ्रीज पीरियड में कंधा फ्रीज या जाम होने लगता है, तेज दर्द होता है जो अक्सर रात में बढ़ जाता है। कंधा को घुमाना या मूव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, दूसरा स्टेप होता है फ्रीजन पीरियड। फ्रीजन पीरियड में, इस पीरियड में कंधे की स्टिफनेस बढ़ती जाती है और धीरे-धीरे इसकी गतिविधियां कम हो जाती है। दर्द बहुत होता है लेकिन असहनीय नहीं होता है। तीसरा है सुधार। सुधार पीरियड में ऐसा लगता है कि दर्द धीरे-धीरे सुधार हो रही है, मूवमेंट भी थोड़ा सुधर जाता है, लेकिन कभी-कभी तेज दर्द हो जाता है। दोस्तों, इसकी जांच प्रक्रिया है। जांच प्रक्रिया में पहले इसकी ये पहचान की जाती है कि कितना मूव कर रहा है, इसमें दर्द किस तरह का है, और जब एक्सरे आते हैं तो एक्सरे करने के बाद पूरी जांच प्रक्रिया में पता चल जाता है कि यह किस पोजीशन में है। इसके बाद दोस्तों इलेक्ट्रो होम्योपैथिक होम्योपैथिक मेडिसिन पर अब हम चर्चा करते हैं। दोस्तों, होम्योपैथ तो लक्षण आधारित है। लक्षण में जैसे दर्द अगर हम काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, तब अगर दर्द नहीं कर रहा है तो रस्टक्स देंगे थर्टी पावर में दो दो बूंद तीन बार। अगर वही दिन में दर्द करता है और रात में जब सोते हैं चुपचाप अस्थिर से तो दर्द नहीं करता, उसमें ब्रायोनिया एल्बा देंगे। इसके बाद ब्रायोनिया एल्बा थर्टी पावर में दो दो बूंद सुबह शाम और दोपहर देंगे। दोस्तों, इसमें अर्निका भी चलाएंगे कि अगर जैसे अचानक हम गिर गए उसके बाद फ्रोजन शोल्डर हो, हो गया, वैसे चोट लगने की वजह से होता नहीं, लेकिन अगर मान लीजिए कि चोट के बाद अगर ये समस्या, जैसे हम जवानी में कुश्ती लड़े हैं, बुढ़ापे में अगर ये समस्या आ रही है तो इसमें अर्निका हम देते हैं, जैसे थर्टी पावर में दो दो बूंद तीन टाइम। इसके बाद इसमें कास्टिकम, कास्टिकम निश्चित रूप से then, देना चाहिए। थर्टी पावर में दे सकते हैं या दो सौ पावर में। दो सौ पावर में देंगे तो दो दो बूंद सुबह शाम देंगे, थर्टी पावर में तीन टाइम। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रो होम्योपैथिक मेडिसिन पर। A one, C four, S three, F one, भेर वन, when one, lymph one और डब्ल्यू ई, यह लाइटर डाइल्यूशन में देंगे दस दस बूंद चार टाइम। दूसरी मेडिसिन है एस सिक्स सी सिक्स, यह स्ट्रॉन्ग डोज में देंगे यह दस दस बूंद चार टाइम देंगे। तीसरी मेडिसिन है ए एच बाईस, चौबीस और इकतीस, यह लाइटर डाइल्यूशन में देंगे। यह दस दस बूंद चार टाइम देंगे। इसके बाद ऑइंटमेंट तैयार करेंगे। ऑइंटमेंट हम तो ऑयल में तैयार करते हैं, बाकी सबकी अपनी अपनी इच्छा होती है और अनुभव है। A two S five C five W और जी स्ट्रॉन्ग डोज में इसे तैयार करके और दो से तीन टाइम फ्रोजन शोल्डर जहाँ जिस कंधे में हो उसमें मालिश करना है, दिन भर में दो से तीन बार। इसके बाद रूमा केयर इंजेक्शन है, इस इंजेक्शन को दो एम एल एक टाइम सुबह या शाम लगातार पाँच से दस दिन लगाएंगे। दोस्तों अगर नस में ज़्यादा तकलीफ है तो इसका न्यूरोटोन इंजेक्शन आता है, न्यूरोटोन इंजेक्शन भी देते हैं। लेकिन यह रूमा केयर अभी तक हम लगाए हैं, रूमा केयर से ही काम चल जाता है। फिर भी अगर ज़्यादा दिन से अगर है तो नस में भी थोड़ा परेशानी आ जाती है, तो इसका न्यूरोटोन इंजेक्शन आता है इलेक्ट्रोहोम्योपैथिक। यह इंजेक्शन इलेक्ट्रोहोम्योपैथिक ही है दोनों। दोस्तों यह दवा आज तक मैं जितने भी पेशेंट को दिया हूँ वो हंड्रेड परसेंट ठीक ही हो गए हैं। चलिए दोस्तों, तो यह मेडिसिन है, अगर आपके पास उपलब्ध हो तो आप इसका उपयोग करें, नहीं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर रहता है, आप हमसे ज़रूर कॉल कर लें। दोस्तों अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।